हेलो मेरे प्रिय छात्रों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं CTET exam July 2020 के लिए, mp tet varg 3 exam के लिए बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के important repeated question model paper number 10। अगर आप CTET mp tet varg 3 का एग्जाम निकालना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बच्चों स्क्रीन पर आप यहाँ पर देख रहे हैं, very very most important question है। आधुनिक मनोविज्ञान के जनक माने जाते हैं। करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का बच्चों यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, Williams James. Very very most important question है। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर, ईगो लिबिडो का अर्थ क्या होता है? Very very most important question है, ईगो लिबिडो का अर्थ क्या होता है? आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर सेकंड का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन फर्स्ट होगा, आत्म प्रेम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का question number third, very very most important question. अच्छा है, वर्ग 3 के एग्जाम में बिल्कुल आ सकता है, बिल्कुल किसी ना किसी सेट में जरूर आएगा। सीटेट हो चाहे वर्ग 3 की परीक्षा हो, मध्य प्रदेश। ई एच एरिक्सन के अनुसार मनोलैंगिक विकास की कितनी अवस्थाएं हैं? क्वेश्चन नंबर थर्ड का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन फर्स्ट होगा, 8 होगा। ई एच एरिक्सन मनोशास्त्री ने मनोलैंगिक विकास की 8 अवस्थाएं बताई हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का question number 4, very very most important question है। शिक्षण विधियों तथा शिक्षण नीतियों में क्या अंतर होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। शिक्षण विधि और शिक्षण नीतियों में अंतर होता है बच्चों, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड, उद्देश्यों का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर आज का question number 5, very very most important question है। सुपर ईगो का विकास किस मनोलैंगिक अवस्था में सबसे अधिक होता है? Very very most important question है, आंसर जानते हैं तो आप कमेंट जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 का करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 5 का बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा, नोट कर लें, अव्यक्त अवस्था आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का question number 6, very very most important question है, आंसर जानते हैं तो आप कमेंट जरूर करेंगे। किस मनोवैज्ञानिक ने कहा कि चेतन मन के साथ अचेतन मन पर भी ध्यान देना चाहिए? Very very most important question है, वर्ग 3 में बिल्कुल आ सकता है, किसी ना किसी सेट में, सीटेट में भी अक्सर आता है। क्वेश्चन नंबर 6 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 4 होगा, फ्राइड। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर 6 का करेक्ट आंसर होगा आपका 4 ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का question number 7, very very most important question है। फ्राइड के अनुसार असामान्य व्यवहार का मौलिक कारण क्या है? Very very most important question है, आंसर जानते हैं तो कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 7 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड होगा, आंशिक दमन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, question number eight, very very most important question है। बाल केंद्रित शिक्षा की अवधारणा मनोविज्ञान के किस संप्रदाय ने दी? Very very most important question है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर एट का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन थर्ड होगा, नोट कर लें, मनोविश्लेषणात्मकवाद ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर नाइन है बच्चों स्क्रीन पर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आने की प्रबल संभावना है, कमेंट जरूर करें सही आंसर क्या होगा। मनोविज्ञान आचरण और व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है, यह कथन किसका है? क्वेश्चन नंबर नाइन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन थर्ड होगा, यह कथन आपका मैकडूगल का है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, बहुत अच्छा प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में बिल्कुल आएगा, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। शिक्षा के संकुचित अर्थ में शिक्षा प्रदान की जाती है, बिल्कुल very very most important question है। निश्चित स्थान पर प्रत्येक समय व स्थान पर जीवन पर्यंत उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर टेन का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, शिक्षा के संकुचित अर्थ में शिक्षा प्रदान की जाती है निश्चित स्थान पर। ओके, क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर होगा आपका ए ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं तो जल्दी से आप लोग इसका आंसर कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मनोविज्ञान व्यवहार का व्यवहार व अनुभव का विज्ञान है, यह कथन किसका है, किस मनोवैज्ञानिक ने ऐसा कहा है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा स्किनर। ठीक है, नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है, very very most important question है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है स्क्रीन पर, बालकों की रुचि, शारीरिक मानसिक योग्यता तथा विभिन्नताओं का ध्यान किस प्रकार के शिक्षण में रखा जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें मेरे प्यारे बच्चों, इसका सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फोर का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा फोर ऑप्शन उपरोक्त सभी, नोट कर लें, अच्छा क्वेश्चन है। दोस्तों आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, सब्सक्राइब करने में कंजूसी क्यों करते हो। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है स्क्रीन पर, जल्दी से कमेंट करें। वर्तमान में शिक्षा मनोविज्ञान किस अवस्था में है? Very very most important question है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन फर्स्ट होगा शैशवावस्था। नोट कर लें, वर्तमान में शिक्षा मनोविज्ञान किस अवस्था में है, करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन फर्स्ट होगा शैशवावस्था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का question number fourteen, very very most important question है, एग्जाम में आने की प्रबल संभावना है, कमेंट जरूर करें सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से लंबात्मक विधि का अध्ययन किया था किस मनोवैज्ञानिक ने कहा था? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर होगा आपका पहला ऑप्शन सही होगा।
कॉल सी गैरिसन ने। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर 14 का करेक्ट आंसर होगा ए। आंसर जानते हैं बच्चों तो आप लोग कमेंट जरूर करें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 15 सही आंसर क्या होगा कमेंट करें जल्दी से। आधुनिक काल में एक परिवर्तन हुआ है, मनोवैज्ञानिकों ने धीरे धीरे अपने मनोवैज्ञानिकों को दर्शन शास्त्र से पृथक कर लिया। कथन किसका है? अच्छा क्वेश्चन है, very very most important question है, जल्दी से कमेंट करें क्वेश्चन नंबर 15 का करेक्ट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 15 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा राय बर्न, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर आज का question number 16, very very most important question है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक को मन का विज्ञान किसने कहा? बिल्कुल आपको बताना है उपरोक्त मनोवैज्ञानिकों में से किसे मन का विज्ञान कहा, मनो निम्नलिखित में से मनोविज्ञान को मन का विज्ञान किसने कहा? बिल्कुल बिल्कुल क्वेश्चन को समझें, आपको बताना उपरोक्त मनोवैज्ञानिकों में से मनोविज्ञान को मन का विज्ञान किसने कहा। क्वेश्चन नंबर 16 का बच्चों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन आपका थर्ड पेस्टोलॉजी। नोट कर लें, पेस्टोलॉजी ने मनोविज्ञान को मन का विज्ञान कहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, question number 17 very very most important question है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। प्लेवे पुस्तक के रचयिता कौन है? अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। प्लेवे पुस्तक के रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर 17 का बच्चे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका डी ऑप्शन होगा हेनरी। नोट कर ले, Henry Caldwell Cook correct answer होगा। क्वेश्चन नंबर 18 है स्क्रीन पर, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। Very very most important question है, ठीक है। निम्नलिखित में से शिक्षा का केंद्र बिंदु है, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। Very very most important question है। क्वेश्चन नंबर 18 का बच्चों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, शिक्षा का केंद्र बिंदु बालक होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 19 स्क्रीन पर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आंसर जानते हैं तो जल्दी से आप कमेंट करें। किस विधि में प्रयोग के दौरान व्यक्ति को मस्तिष्क दो भागों में विभाजित हो जाता है, जिसमें एक भाग निरीक्षण करता है, दूसरे का एक भाग निरीक्षण करता है तथा दूसरे का निरीक्षण किया जाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सी टेट में अक्सर आता है, mp tet varg 3 में आने की प्रबल संभावना है। क्वेश्चन नंबर 19 का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा अंतर्दर्शन। नोट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 20, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करें, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। एक क्वेश्चन आपको जरूर वर्ग 3 के एग्जाम में किसी ना किसी सेट में देखने को मिलेगा, सी टेट में भी आता है, यूपी टेट राजस्थान टेट में अक्सर पूछा जाता है।
स्किनर किस देश के वैज्ञानिक थे? Very very most important question है। आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट कर दें। आपके पास ऑप्शन है चार, जापान के, अमेरिका के, इंग्लैंड के, इटली के। नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी का बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? ट्वेंटी का यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका सेकंड ऑप्शन होगा अमेरिका। नोट कर लें, ट्वेंटी का करेक्ट आंसर होगा सेकंड अमेरिका, ठीक है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। स्किनर किस देश के मनोवैज्ञानिक थे? करेक्ट आंसर होगा बच्चों इसका अमेरिका होगा। तो थैंक यू, फिर मिलते हैं।